Hello students, this is Rajat and today we discuss about the consumer equilibrium. So before this we discuss about the total utility and what about the utility, law of diminishing marginal utility, and uh, to, now we discuss about the consumer equilibrium. देखिए इससे पहले जो भी हमने किया है यूटिलिटी के बारे में, टोटल में, मार्जिनल में, जो आपकी हर एडिशनल यूनिट पे आपकी यूटिलिटी, आपकी जो सेटिस्फेक्शन पावर है वो कम होती जाती है। लेकिन अब हम बात करते हैं consumer equilibrium. कंज्यूमर तो ऑलरेडी आपको पता है कंज्यूमर कौन होता है, जो गुड्स और सर्विस को कंज्यूम करेगा अपनी सेटिस्फेक्शन को पूरा करने के लिए, that is the consumer. Equilibrium means means consumer किस पॉइंट पे आके इक्विलिब्रियम में होता है, मीन्स उसको मैक्सिमम वहाँ पे उसको सेटिस्फेक्शन मिलती है, मीन्स उसको जो उसने जो पैसा खर्च कर रहा है, जो वहाँ पे प्राइसेस हैं गुड्स के, जो भी मीन्स जो भी उसने खर्च किया, जो भी वहाँ पे एक्सपेंसेस कर रहा है, उससे उसको जो सेटिस्फेक्शन पावर है वो इक्विलिब्रियम में हुआ है, इक्विलिब्रियम में पहुँच चुके हैं, मीन्स वहाँ पे कह सकते हैं मीन्स मैक्सिमम वहाँ से उसको सेटिस्फेक्शन उस प्राइसेस में, उस जो इनकम है वहाँ से उसको मिल रही है। देखते हैं इसकी क्या डेफिनेशन है। The consumer is in equilibrium when consumer equilibrium कब होता है, given his income and market market prices, means उसकी इनकम जो भी है एंड जो मार्केट के प्राइसेस हैं, ठीक है, उन दोनों पे डिपेंड करता है। ही प्लान्स his expenditure, जहाँ पे वो एक्सपेंडिचर को, अपने एक्सपेंडिचर्स को क्या करेगा, प्लान करेगा in such a manner that he maximise his total satisfaction. Main जो डेफिनेशन क्या है, maximization of total satisfaction is a consumer equilibrium. Means consumer के द्वारा अपनी जो इक्विलिब्रियम है, अपनी जो सेटिस्फेक्शन है, उसको इक्विलिब्रियम में करना, उसको हायर करना, that is a consumer equilibrium. Clear? इसको आगे जाके थोड़ा सा और क्लियर करेंगे इसको एग्जांपल के थ्रू। देखिए इसकी अजम्पशंस क्या है, रैशनल कंज्यूमर। तो रैशनल कंज्यूमर का मतलब ये है कि कंज्यूमर जो है वो रैशनल है, वो हर चीज़ के लिए सोचता है, कुछ भी खाने के बाद वो सोचेगा कितना मुझे मिल रहा है, कितना मैं खर्च कर रहा हूँ, मीन्स ईच एंड एवरीथिंग वो उसको डिस्कस करता है कि मैंने क्या कितना खाया, कितना मुझे वहाँ से सेटिस्फेक्शन हो रही है वगैरह वगैरह। ऐसा नहीं कि उसने खा लिया और छोड़ दिया, ठीक है, वहाँ पे वो रैशनल है, मीन्स वो लॉजिकली उसको चीज़ को देखता है। सेकंड क्या है, ऑर्डिनल यूटिलिटी, सॉरी, तो सेकंड पॉइंट कौन सा है, कार्डिनल यूटिलिटी। कार्डिनल मीन्स ना उस नंबर में यहाँ पे हम यूटिलिटी को काउंट करेंगे। थर्ड क्या है, independent utility. Independent utility means एक जो कमोडिटी की यूटिलिटी, एक गुड्स की जो यूटिलिटी होगी, सेटिस्फेक्शन पावर होगी, वो दूसरे पे डिपेंड नहीं करेगी, इंडिपेंडेंट होगी। मीन्स हर कमोडिटी, जैसे एक्स कमोडिटी है, वाई कमोडिटी है, जेड है, जितनी भी कमोडिटी हैं उनकी जो यूटिलिटी पावर है, सेटिस्फेक्शन पावर है, वो एक दूसरे पे डिपेंड नहीं होगी, ठीक है, वहाँ पे इंडिपेंडेंट होगा काम। And marginal utility of money means जो मनी की मार्जिनल यूटिलिटी है is constant, वो क्या होगी वहाँ पे कांस्टेंट होगी, उसमें कोई चेंज वहाँ पे नहीं आएगा। इस पॉइंट को आगे जाके नेक्स्ट, नेक्स्ट में आगे जाके अच्छे से क्लियर करेंगे। देखते हैं क्या अजम्पशन है इसकी। सबसे पहले रैशनल कंज्यूमर है, कार्डिनल यूटिलिटी है, इंडिपेंडेंट है एंड मार्जिनल ऑफ मनी की आपकी constant. I hope this is clear consumer equilibrium क्या होता है। अब देखिए इसके बारे में नेक्स्ट में देखते हैं।
तो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, margin analysis and consumer equilibrium, ठीक है। तो यहाँ पे जो Consumer Equilibrium टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जब जो एक कंज्यूमर है वो टू कमोडिटी को कंज्यूम कर रहा है एंड जब एक कंज्यूमर एक कमोडिटी कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। एक कंज्यूमर है जब वो दो कमोडिटी को कंज्यूम करता है, मीन्स एक साथ में दो कमोडिटी। और एक सेकंड सिचुएशन कौन, कौन सी है आपकी, जब वो एक सिंगल कमोडिटी कंज्यूम करेगा, when only one commodity is consume and when two commodities are consume, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम सिर्फ वन कमोडिटी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे आपके पास कमोडिटी कितनी है, 1 2 3 4 5 6। यहाँ पे आपकी टोटल यूटिलिटी फर्स्ट से मिल रही है आपके, उसके बाद आपकी जो टोटल यूटिलिटी है इंक्रीज होती जा रही है। मार्जिनल यूटिलिटी फर्स्ट से, फर्स्ट पे ज़्यादा, देन ये डिक्रीज होना स्टार्ट हो रही है, डिक्रीज हो रही है, धीरे धीरे एक पॉइंट पे जीरो होगी, then it goes in negative, ठीक है। तो this is total utility of X, means X means ये आ गया जो कमोडिटी है वो क्या है आपकी एक्स है, इस कमोडिटी का नाम एक्स है, इसलिए total utility of X, total utility of sorry marginal utility of X, ठीक है। तो यहाँ पे मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स बताया गया है, इसको बाद में डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ पे हम एक एग्जांपल के थ्रू आपको क्लियर करता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे आपके पास सिक्स कमोडिटी है, यहाँ पे सिक्स कमोडिटी है तो हमने सिक्स कमोडिटीज यहाँ पे ले ली, 1 2 3 4 5 6, सिक्स कमोडिटीज हैं। अब इन सिक्स कमोडिटीज हमने क्या सेलेक्ट किया, हमने क्या लेट किया यहाँ पे, लेट किया कि प्राइस जो पर यूनिट प्राइस है, मीन्स एक कमोडिटी का प्राइस कितना है, फोर रुपीज़, ठीक है। एक कमोडिटी का प्राइस फोर है। इस कमोडिटी को आप कुछ भी मान सकते हो, आप चपाती मान लो, बर्गर मान लो, पिज़्ज़ा मान लो, जो भी आपका दिल करता है यहाँ पे आप उसको लेट कर सकते हो कि ये हमारे पास सिक्स कमोडिटीज़ है। अब एक कमोडिटी का प्राइस कितना है, चार रुपये, मीन्स ये भी चार रुपये की है, this is also for four rupees and four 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 four, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो एक से जो यूटिलिटी मिल रही है वो कितनी है, ट्वेंटी। फर्स्ट से कितनी मिल रही है हमें, ट्वेंटी, सेकंड से एटीन। देखिए फर्स्ट को कंज्यूम किया ज़्यादा मिल रहा है, सेकंड को कंज्यूम किया कम मिल रही है, थर्ड को सिक्सटीन, एट, जीरो एंड माइनस फाइव। देखिए जो कमोडिटी है वो तो उतनी ही है, मतलब यहाँ जितनी कमोडिटी है वो इतनी कमोडिटी वही है, लेकिन फिर भी सेकंड कंज्यूम करने के बाद जो हमें, हमें जो सेटिस्फेक्शन मिल रही है वो क्या है, कम है। थर्ड पे और कम, फिर और कम हो रही है। एंड एक ऐसा पॉइंट आता है मीन्स अब भी हम रुप-, खर्च तो जो एक्सपेंडिचर है, जो पैसा खर्च रहे हैं, तो इस पॉइंट पे भी क्या कर रहे हैं हम, अभी भी चार रुपये खर्च रहे हैं, लेकिन अभी हमें जहाँ सेटिस्फेक्शन क्या मिल रही है, जीरो। मीन्स इसको चा-, यहाँ पे चार रुपये खर्चने का हमें कोई बेनिफिट हो ही नहीं रहा। यहाँ पे तो चार रुपये खर्चने में हमें एट यूटिलिटी मिल रही है, यहाँ पे ट्वेंटी मिल रही है, तो लेकिन यहाँ पे माइनस में हो रही है, यहाँ पे, यहाँ पे जीरो मिल रही है, ठीक है। तो I hope this is clear to you. अब देखिए इसके आगे देखते हैं हम, यहाँ पे हमने क्या लेट किया, अब सेकंड जी लेट करते हैं हम कि एक यूटिलिटी है, जहाँ पे हम लेट करते हैं कि टू यूटिलिटीज, टू यूटिलिटीज की जो प्राइस है वो कितना है, वन रुपी, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ भी लेट कर सकते हैं। मैंने क्या लेट किया कि टू यूटिल्स, अगर हम दो यूटिल परचेज करेंगे तो हमें एक रुपया वहाँ पे, आ, पे करना पड़ रहा है, ठीक है। Two utils is equals to one rupee, आप कुछ भी लेट कर सकते हो। इस एग्जांपल की, जो इस एग्जांपल में हमने क्या लेट करना है, टू यूटिल्स, ठीक है। टू यूटिल की जो प्राइस है वो एक रुपया है। यहाँ पे हमें कितने यूटिल मिल रही है, एक कमोडिटी कंज्यूम करने में ट्वेंटी। इसका मतलब ट्वेंटी यूटिल्स ये किसके इक्वल हो गए, ट्वेंटी ओवर टू, ठीक है। एक का प्राइस तो एक रुपये में टू यूटिल्स मिल रही है, इसका मतलब जो ट्वेंटी यूटिल्स है कितने रुपए मिल रही है हमें, टेन रुपीज़ भी, लेकिन हमने पे कितने किए हैं, ओनली 4 रुपीज़। हमने यहाँ पे तो 4 किए हैं, लेकिन हमें जो, अ, सेटिस्फेक्शन मिल रही है वो 10 रुपीज़ के इक्वल में मिल रही है। क्लियर? स्पेंड तो हमें एक्चुअल में 4 रुपीज़ ही किए हैं, लेकिन जो सेटिस्फेक्शन है वो 10 रुपीज़ के इक्वल हो में हो रही है। मीन्स हमें जो सेटिस्फेक्शन है वो ज़्यादा मिल रही है यहाँ पे। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट में यहाँ पे क्या हो रहा है, सेकंड कमोडिटी है, यहाँ पे भी 4 रुपीज़ का हमने स्पेंड किए और, अ, 2 यूटिल्स की जो प्राइस है वो कितना है, वन, अ, वन रुपी, तो यहाँ पे कितना है, 9 रुपीज़। यहाँ पे भी हमने 4 रुपीज़ स्पेंड किए, लेकिन हमें जो पावर है, जो सेटिस्फेक्शन है वो 9 रुपीज़ के इक्वल मिल रही है। सेम here, यहाँ पे 8 रुपीज़ के, सेम here, यहाँ पे हमने 2 से डिवाइड किया तो यहाँ पे 4 रुपीज़। देखिए यहाँ पे हमने जो सेटिस्फेक्शन है वो कितना मिल रहा है, 4 रुपये के इक्वल, और हमने स्पेंड कितने किए हैं, 4 रुपीज़, तो दोनों क्या है यहाँ पे इक्वल। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं this is your equilibrium point. Means हम जो पैसा स्पेंड कर रहे हैं उस पर जितना हमने स्पेंड किया उतना ही हमें वहाँ पे सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। वहाँ पे हमारे सेटिस्फेक्शन लेवल मैक्सिमम हो चुका है, इसके बाद, इसके बाद हम मैक्सिमम लेवल हम इसके बाद नहीं जा सकते। अगर हम यहाँ पे गए तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा। ठीक है, एक ऐसा पॉइंट आया जब हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल ज़्यादा हो रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, एक ऐसा पॉइंट आता है जब आपका इक्विलिब्रियम में आता है, मीन्स आप जो जितना पैसा वहाँ पे खर्च कर रहे हो उतना ही आपको वहाँ पे जो है उसके रिटर्न में आपको उतना ही सेटिस्फेक्शन वहाँ पे मिल रही है। That means it is the consumer equilibrium point. I hope this is clear to you. देखिए, हाँ, अब देखिए ये क्या है, this is marginal utility of money. M means marginal utility of money, means money जितनी हम स्पेंड करें उसकी मार्जिनल यूटिलिटी क्या है यहाँ पे, दिस इज 10। फर्स्ट यूनिट की क्या है 10, सेकंड की है 9। ये हमने क्या कर कैलकुलेट कर रहे थे यहाँ पे, marginal utility of money, and this is 8, this is 4, this is 0 and this is 2.5, minus 2.5। Clear? देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, अब जहाँ फर्स्ट यूनिट पे जब हम 20 रुपीज़, जब हम फर्स्ट यूनिट को कंज्यूम कर रहे हैं तो हमें क्या हो रहा है, 20 वहाँ पे यूटिलिटी मिल रही है, तो हमारी मार्जिनल यूटिलिटी कितनी है, 10, ठीक है, 10 यूटिल्स। लेकिन यहाँ पे हमने स्पेंड कितने किए, ओनली 4 रुपीज़, लेकिन हमें जो सेटिस्फेक्शन मिल रही है वो कितने रुपीज़ में मिल रही है, 10 रुपीज़ में। इसका मतलब यहाँ पे भी सेटिस्फेक्शन ज़्यादा है, यहाँ पे भी ज़्यादा है, यहाँ पे भी ज़्यादा। So this is the point where the consumer equilibrium. ये कौन सा पॉइंट है जब हम consumer equilibrium में मीन्स कंज्यूमर को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन वहाँ पे मिल रही है। I hope this is clear to you. और जो आपके consumer equilibrium है ये कि-, हाँ, किन चीज़ों पे डिपेंड करता है, हाँ, किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, that is first क्या है आपका प्राइस ऑफ कमोडिटी। जितना आपका कमोडिटी का प्राइस होगा उस पर डिपेंड करता है, फर्स्ट थिंग। सेकंड क्या है आपका marginal utility of commodity, means commodity की मार्जिनल यूटिलिटी कितनी है, marginal utility of commodity. Third point क्या है, marginal utility of money, money की मार्जिनल यूटिलिटी कितनी है, मीन्स मनी से हम जितना एक्स्ट्रा कर रहे हैं, जितना हम एक्स्ट्रा पैसे वहाँ पे खर्च रहे हैं, उससे जो मार्जिनल यूटिलिटी मिल रही है वो कितनी है, ठीक है। तीन चीज़ों पे ये डिपेंड करता है आपका consumer equilibrium, प्राइस पे, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ कमोडिटी पे, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी पे। देखिए मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी क्या होता है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी क्या होता है, मीन्स आप कितना पैसा खर्च करके, मीन्स एक रुपया जो है वो आपके लिए कितना मायने रखता है, कितना आपको वहाँ पे सेटिस्फेक्शन दे रहा है, that is marginal utility of money, ठीक है। एक और बात जो आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपने ऐसे इसको ऐसे डिस्क्राइब नहीं करना, ठीक है। आप डायरेक्टली इसको इंडेक्स बनाओ और उसके बाद जो भी बुक है उसको एक बार बुक से रीडिंग लो, ताकि जो आपको वहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। देखिए वहाँ पे आपने उन्होंने पूरा बताया गया है कि आप अगर फर्स्ट यूनिट को कंज्यूम करोगे तो आप उसको सिलेक्ट करोगे या नहीं करोगे, सेकंड को करोगे या नहीं करोगे, मीन्स कब तक आप गुड्स हैं या सर्विस है उसको कंज्यूम करते जाओगे जब तक आप consumer equilibrium में होगे, ठीक है। तो वहाँ पे आप एक बार जरूर बुक से रीडिंग लीजिएगा। यहाँ पे आपने ऐसे इसको नहीं डिस्क्राइब करना, ये, ये तो सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको ऐसे बताया गया, ठीक है। आप इंडेक्स बनाना है एंड आपने इसको डिस्क्राइब करना है। I hope this, these all points are clear to you. अब देखिए ये, ये कंप्लीट तो ये आपका कंप्लीट था consumer equilibrium के बारे में। इसके, इसके बाद हम इसको कर्व देखते हैं। कर्व सिंपल है, आपने कैसे बनानी है। यहाँ पे आपकी मार्जिनल यूटिलिटी प्राइस आएगा, ठीक है। आपकी यहाँ पे ये क्या है, this is your marginal utility, ये आपकी मार्जिनल यूटिलिटी की कर्व है, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे एक पॉइंट आता है जब आपका जो consumer equilibrium में होता है, मीन्स आपके मार्जिनल यूटिलिटी को यहाँ पे हम कैंसिल करते हैं, तो this is your consumer equilibrium point. ये क्या कौन सा पॉइंट है आपका, consumer equilibrium, मीन्स इस पॉइंट पे आपके जो आप कंज्यूमर है, जितने पैसे आप खर्च कर रहे हो और जितनी आप कंजम्पशन कर रहे हो that is equal. So this is point of consumer equilibrium. अब इससे ज़्यादा करोगे तो आपकी मार्जिनल यूटिलिटी क्या होगी, कम होती जाएगी। I hope these points are clear to you. If in doubt then tell me. Thanks and have a nice day.